करते समय और मूड में होते ही बॉडी इतनी गर्म क्यों हो जाती है और गर्म होना ज़रूरी क्यों है? हम कहते हैं ना, जब तक आपका पार्टनर गर्म ना हो तो डेफिनेटली करने का मज़ा भी नहीं आता और उनकी बॉडी बिल्कुल वो हार्मोन रिलीज़ ही नहीं करती कि उन्हें चरम सुख हो या उन्हें सेटिस्फेक्शन हो। क्यों गर्म हो जाती है, चलिए बात करते हैं। इसे इंटरेस्टिंग है ये वीडियो, तो इसको पूरा अंत तक देखेंगे। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें और ऐसे बहुत सारे वीडियोस के लिए कनेक्टेड रहें। तो हम बात कर रहे थे बॉडी गर्म क्यों हो जाती है, क्यों ये इतना इंटरेस्टिंग और गर्म करना इंपॉर्टेंट है क्यों? क्योंकि गर्म नहीं होगा तो डेफिनेटली सिस्टम ऑन ही नहीं होता। तो सबसे पहली चीज़ ध्यान रखनी है हार्मोनल चेंज। जैसे ही आप उस एक्टिविटी और उस मूड में जाते हो, एक दूसरे को सेंसेशन करते हो या उसको रेडी करते हो, तो आपकी बॉडी में से एड्रेनालिन और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन रिलीज होते हैं। ये हार्मोन रिलीज होते ही आपकी बॉडी गर्म और एक्टिव हो जाती है, साँसें तेज़ चलने लगती हैं और ये हार्मोन इतने गर्म इंटेंसिटी के होते हैं कि आपकी बॉडी को अवेलेबल करते हैं और आप कुछ लेने के लिए या कुछ देने के लिए उस पावर के साथ रेडी हो जाते हो। दूसरा, आपका ब्लड फ्लो बढ़ता है और ब्लड फ्लो का रोल ही बहुत महत्व है। अगर आपकी बॉडी में ब्लड फ्लो बढ़ता है स्पेशली प्राइवेट पार्ट की तरफ, तो मेल का लिंग कहीं ना कहीं तनाव में आता है और फीमेल की योनि लाल या खुलने लग जाती है, जिससे हम एक अच्छी एक्टिविटी और मूड को चेरिश कर सकते हैं। तो अगर आपका ब्लड फ्लो बढ़ेगा, और यही ब्लड फ्लो कम होता है तो दिक्कतें स्टार्ट हो जाती हैं, आपको फिर मसाजेस करनी पड़ती हैं या मेडिसिन्स की तरफ आना पड़ता है, तो ब्लड फ्लो है बहुत ज़रूरी। तीसरे नंबर पे बात करूंगी फिजिकल एक्टिविटी की, क्योंकि डेफिनेटली अब आपकी बॉडी मूव कर रही है, आप पोजीशंस बदल रहे हैं, कोई ऊपर जा रहा है, कोई नीचे जा रहा है, कोई खड़ा हो रहा है, कोई बैठ रहा है। तो जब आप ये फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तो आपकी बॉडी डेफिनेटली, आप आज अभी खड़े हो जाओ, दो जंप मारो तो आपकी बॉडी गर्म हो जाती है। तो वो फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होने की वजह से भी आप गर्म हो जाते हो। साथ साथ साइकोलॉजिकली भी आप गर्म होते हो, मानते हो या नहीं? अभी आपको कुछ ऐसा दिखा दिया जाए या कुछ डिस्कस हुआ जाए तो आपकी बॉडी गर्म होना शुरू हो जाती है, क्योंकि आपकी थिंकिंग वैसे चल रही है। ये थिंकिंग तब भी आती है जब आपको पता चल जाए कि आपके पीछे कुत्ता पड़ रहा है या फिर आपका पेपर का रिजल्ट आने वाला है, तो आपके थॉट साइकोलॉजिकली भी आप गर्म होते हो। आपके साथ कोई ऐसी बातें करे तो आप गर्म होना शुरू कर देते हो, जिसे हम एक्साइटमेंट या अराउजल्स का भी नाम देते हैं। इसके अलावा नेचुरल रिस्पॉन्स भी होता है गर्म होना। जैसे हम अपनी बॉडी जब किसी और की बॉडी से टच हो रही है, हम उसका हाथ पकड़ रहे हैं, बाल पकड़ रहे हैं, तो नेचुरल रिस्पॉन्स के कारण टच सेंसेशंस या उनका बॉडी का टेम्परेचर आपकी बॉडी को भी गर्म करता है। तो ये कुछ रीजंस हैं कि आपकी बॉडी गर्म होती है और यही तरीकों से आप किसी को गर्म कर सकते हो और यही तरीके हैं कि आप अपने पार्टनर को रेडी करोगे, क्योंकि अगर आपका पार्टनर अराउज नहीं होगा तो उसकी बॉडी खुलेगी नहीं, खुलेगी नहीं तो वो लिक्विड्स प्रोड्यूस नहीं करेगी, वो लिक्विड प्रोड्यूस नहीं होंगे तो आपका जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही रूखा और बिना पेन और बहुत सारा पेन और जैसे हम बोल सकते हैं भाई दर्द में होगा और मज़ा भी नहीं आएगा और आपको ऐसा लगेगा आप ज़बरदस्ती कर रहे हो। तो ये जो पूरा गर्म होने का टेक्निक है वो फीमेल और मेल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और एक अच्छे रिलेशनशिप के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसे डेफिनेटली डेफिनेटली ट्राई करें ताकि आपका पार्टनर नेक्स्ट टाइम खुद से बोले कि इसे करते हैं। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके डाउट्स को क्लियर कर पाई है। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें और ऐसी बहुत सारी वीडियोज़ के लिए मेरे साथ जुड़े रहें।